Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए स्वेटर का ब्यूटीफुल पैटर्न लेके आई हूँ। ये बुनना बहुत इजी है। ये लेडीज़, किड्स, जेंट्स सबकी स्वेटर में डाला जाने वाला पैटर्न है। ये फोर रो पैटर्न है। अब मैं इसको बुनना स्टार्ट करती हूँ। सबसे पहले मैंने पैटर्न का एक छोटा सा बॉर्डर बना लिया है। तो ये फ्रंट साइड से स्टार्ट होता है पैटर्न, सीधी सिलाई से। पहला फंदा इसको स्किप कर लिया, आगे दो फंदों से आगे से सिलाई के साथ से ऐसे एक फंदा निकालना है ऐसे। फिर जो ये दो फंदे हैं, दो फंदों से एक फंदा निकाल लेना है और इनको छोड़ देना है। ये दो फंदे थे तो ये दो फंदों से दो फंदे बन गए हैं। आगे भी दो फंदों से आगे से एक फंदा निकालना है ऐसे, और जो ये दो फंदे हैं इस फंदे को ज़्यादा लूज भी नहीं रखना है और ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है। इसको सिलाई के लेवल से ऐसे ले आना है इसको। और जो ये दो फंदे हैं, दो फंदों से एक फंदा निकाल लेना है और इनको छोड़ देना है। आगे भी ये पैटर्न की फर्स्ट रो चली है। दो फंदों से आगे से सिलाई के साथ से ऐसे फंदा निकालना है और जो ये दो फंदे हैं, दो फंदों से एक फंदा निकाल लेना है। ये पूरी सिलाई में ऐसे ही बनते रहेंगे। ये पैटर्न बहुत इजी है, सिर्फ दो दो फंदों वाला पैटर्न है। दो फंदों से आगे से एक फंदा ऐसे बीच से ऐसे निकालना है, सिलाई के साथ लगते ऐसे, और जो ये दो फंदे हैं इन दो फंदों से एक फंदा निकाल लेना है। दो के दो फंदे बन गए हैं।
बॉर्डर के साथ लगते फंदे थोड़ा टाइट होते हैं, इनको थोड़ा धीरे धीरे से ही बनाना पड़ता है। ये फ़र्स्ट रो कंप्लीट हो गई है फ्रंट साइड, और ये back side second row. Second row second row में उल्टे फंदे ही लगेंगे सभी। आप इसे बड़े छोटे किसी भी स्वेटर में डाल सकते हैं, ये सभी में बहुत ही अच्छा लगेगा पैटर्न। सेकंड रो कंप्लीट हो गई है। अब थर्ड रो, तो थर्ड रो में चेंज होने वाला है। ये फोर रो पैटर्न है, अब तीसरी सिलाई चली है। पहला फंदा इसको स्किप कर लेना है, आगे का फंदा इसको सीधा बुनना है। पहले हम दो फंदों के बाद एक फंदा निकाल रहे थे फर्स्ट रो में। अब तीसरी सिलाई में जो हमने जो आगे वाला पैटर्न डाला था, अब ये वाला और जो पहले वाला पैटर्न है, अब इनके दो फंदे मिलाने हैं और इनके बीच से ऐसे फंदा निकालना है, ऐसे, और फिर से दो फंदा का एक फंदा निकाल लेना है ऐसे। और आगे भी जैसे नीचे हमने पैटर्न डाला है, ये वाला और ये वाला, दो दो फंदों वाला, अब जो इनके बीच वाले फंदे हैं एक एक फंदा ले लेना है दोनों तरफ से। अब इनसे फंदा निकालना है, दो के आगे से फंदा निकालना है ऐसे। और ये जो दो फंदे हैं इनको घटा देना है, इनसे एक फंदा निकाल देना है ऐसे।
ये पैटर्न बुनना बहुत ही इजी है। सिर्फ दो फंदों से आगे से एक फंदा निकालना है और जो दो फंदे हैं उन दो फंदों का एक फंदा निकाल लेना है ऐसे। ये चार सिलाई वाला पैटर्न है तो दो में जो नीचे वाला पैटर्न है टू रो में ये पड़ गया है और ये टू रो में पड़ रहा है, लेकिन जो नीचे वाला पैटर्न है दो दो फंदों वाला, जैसे ये है और ये है, तो इनके जो बीच वाले फंदे हैं उनमें पैटर्न डालना है। लेकिन चार सिलाई के बाद जो ऊपर डालेंगे जाके आप पाँचवें छठवीं सिलाई में, तो उसमें फिर से जैसे फर्स्ट और सेकंड रो में डाला है वैसे ही डालना है। आगे के लास्ट में एक फंदा बचा है, ये इसको सीधा ही रखना है। ये थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। अब आगे फोर्थ रो, फोर्थ रो उल्टी बैक साइड है, उल्टी सिलाई, जैसे हमने सेकंड रो लगाई है वैसे ही लगानी है। सेकंड रो में सभी फंदे उल्टे ही लगाए हैं तो फोर्थ रो में भी सभी फंदे उल्टे ही लगाने हैं। पैटर्न सिर्फ फर्स्ट, थर्ड, फिफ्थ, सेवन्थ इन रो में पड़ेगा। अब ये फोर रो कंप्लीट हो गई है। आगे आप पांचवें और छठवीं सिलाई में जैसे फर्स्ट और सेकंड रो में पैटर्न डाला है वैसे ही डालना है। तो डिज़ाइन निकल गया है। अगर आपको मेरा बुना हुआ पैटर्न पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार है तो भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thank you.